Question number 17, अगर हम इस क्वेश्चन को देखें तो ऐसा हमने एक एग्जाम्पल भी सॉल्व करा था। उस एग्जाम्पल में हमने ये सीखा था कि कभी भी अगर हमें लास्ट टर्म से अगर कोई टर्म कैलकुलेट करनी है, लाइक इस क्वेश्चन में लिखा है find the twentieth term from the last, ये इंपॉर्टेंट है, from the last term of the AP. AP हमारे पास गिवन है 3 8 13 इस टाइप से। तो लास्ट से अगर हम ट्वेंटियथ टर्म कैलकुलेट करना चाहें तो इसके लिए हम बहुत तरीके यूज़ कर सकते हैं। वहाँ पर हमने एक तरीका सीखा था कि अगर हमारी जो एपी है वो है इस केस में 3 8 13 इस टाइप से, और इसकी लास्ट टर्म है 253। सो इसकी लास्ट टर्म अगर 253 है, सो अगर हम देखें कि इसकी अगर ये लास्ट टर्म है और अगर बैक से कैलकुलेट करें तो ये इसकी पीछे से फर्स्ट टर्म होगी, और इसी तरह से हमें ट्वेंटियथ टर्म बतानी है कि वो ट्वेंटियथ टर्म क्या आएगी पीछे से आगे की डायरेक्शन में। तो पीछे से अगर ये फर्स्ट टर्म है तो हम एक अलग ही एपी फॉर्म कर लेते हैं जिसमें पहली टर्म है 253 और इसके बाद जो इससे पहले वाली टर्म होगी यहाँ पे अगर हम देखें तो यहाँ पर होगी 248, क्योंकि कॉमन डिफरेंस यहाँ पर एक तरह से 5 का है तो 5 ऐड होते हुए जाएंगे। तो नेक्स्ट टर्म होगी यहाँ पर 248, इसके बाद यहाँ पर जो नेक्स्ट टर्म होगी वो 5 और सब्ट्रैक्ट हो जाएंगे, तो वो नेक्स्ट टर्म हमारे पास आएगी 243। इसी तरह से चलते चलते लास्ट में कुछ हमारे पास आएगा thirteen comma eight comma three इस टाइप से। सो अब हमने एक नई ही एपी फॉर्म कर ली। नई एपी हमारे पास यहाँ पर ये है। इस न्यू एपी में जो कि हम लिख रहे हैं बैकवर्ड वाली एपी है, बैक वाली जो एपी है बैकवर्ड डायरेक्शन से फ्रॉम द लास्ट, तो यहाँ पर पहली टर्म है ये, सेकंड टर्म है ये, थर्ड टर्म है ये। तो हम इजीली यहाँ पर ट्वेंटियथ टर्म बता सकते हैं, जिसके लिए हम अगर देखें तो ए हमारे पास इस एपी में है 253, डी हमारे पास इस एपी में होगा 248 minus two fifty three that is minus five, and अब हमें कैलकुलेट करना है ए ट्वेंटी, तो एन हमारे पास यहाँ पर हो जाएगा 20, और कैलकुलेट क्या करना है हमें यहाँ पर ए ट्वेंटी, तो ए ट्वेंटी की हमें यहाँ पर वैल्यू नहीं पता। सो स्टार्ट करते हैं। ए ट्वेंटी जो होगा हमारा वो इक्वल होगा A plus N minus one multiplied by D, और we can say A plus nineteen D. तो इसे हम इसी टाइप से लिख भी देंगे, सारी वैल्यूज़ को यहाँ पर पुट कर देंगे, तो ये हमारे पास आ जाएगा ए यानी कि 253 plus 19 multiplied by minus five जो कि आएगा 253 माइनस, क्योंकि 19 को जब हम माइनस फाइव में मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा माइनस नाइन्टी फाइव। सो जब हम इसे सॉल्व करेंगे तो ये हमारे पास आ जाएगा like A twenty equal two hundred fifty three minus ninety five, जो कि आएगा वन फिफ्टी एट, यानी कि ट्वेंटी टर्म इस सीरीज़ में हो जाएगी one fifty eight from backward direction. So एक तरीका इसमें यह है कि हम सिंपली उस एपी की डायरेक्शन ही चेंज कर दें और उसे बैकवर्ड डायरेक्शन के अकॉर्डिंग ही कैलकुलेट कर लें, जिससे कि हम उस एपी में बता दें कि वो टर्म कौन सी होगी। लेकिन इसके अलावा भी बहुत मेथड्स हैं जिससे ये एपी सॉल्व हो सकती है, जिससे लास्ट में से ट्वेंटी टर्म कैलकुलेट करी जा सकती है।